त्रिपुरा से दिल्ली आए हैं मैं सब को बोला चाहता हूँ लाम सोगो चु डेली जंतर मंतर में पूरा इंडिया में जंतर मंतर में इतना बड़ा प्रोटेस्ट पिप्रा साथ भुकुंग बारा को छोड़के आज हिंदुस्तान में कोई नहीं कर सकता है सिर्फ हम लोग कर सकते हैं मैं आज बात मिए करोंगा मुझे बात करना है आप सब से बात करना है मीडिया से बात करना है नैशनल मीडिया से बात करना है लेकिन आज प्रोग्राम शुरू हो रहा है इसके लिए मैं थोड़ा सा दो तीन बात आपको कहना चाहता हूँ यहां में हम लोग दिल्ली आये हैं दिल्ली को बताने के लिए कि एक राज्य है जिसका नाम है त्रिपुरा उस त्रिपुरा ने हिंदुस्तान को बहुत कुछ दिया है लेकिन हानी बुसा जो भूमी बुत्र है आज हम अपना अधिकार के लिए अपना राइट्स के लिए अपना सर्वाइबल और इक्जिस्टेंस के लिए फाइट कर रहे हैं पुछ को आगे बढ़ाने के लिए अपना भवश्य के लिए फााइट कर रहे हैं तो बहुत लोगों को लगता है कि नौर्थी से जो भी कोई आता है दिल्ली होगा वो देशब कर भक ऐ हिंदूस्तान का देश फ्रेमी है हम लोग अपने देश को प्यार करते हैं और हम चाहते हैं कि डेली में जो भी सरकार हो आज बीजेपी का है कल कॉंग्रेस का था पर सो कोई और भी हो आपको तिप्रासा के बारे सोचना पड़ेगा हमारा भविश्य के बारे आपको सोचना पड़ेगा कि मेरे बाद बहुत स्पीकर्स लोग बात करेंगे मैं कल फिर से आपसे लास्ट में बात करूंगा उस समय मैं एक अच्छा लंबा से आपको एक भाशन दूंगा लेकिन आज सबसे पहले प्रोग्राम शुरू होने से पहले मैं सबको दो बात बोलना चाहता हूं कि तीप्रा मोथा, तीप्रा सा, तीप्रा दोफा मर जाएगा लेकिन कॉंप्रमाइज अपने तीप्रा सा के साथ नहीं करेगा आपसे एक साथ पहले जब हम लोग आए थे दिल्ली तो सब लोग ने बोला था अरे तीप्रा मोथा तो इलेक्षिन के पहले अलाइज करके तीप्रा लाइज का डिमाण और नहीं करेगा लेकिन इलेक्षिन के लिए स्रिफ वो महना बाकी है और आज हम लोग फिर से दिल्ली में आये हैं greater टीप्रा लैंड डिमान करने के लिए तो जो लोग ने जिस लोग ने बोलाथा कि हम लोग अलाइंस करेंगे टीप्रा लैंड को हम लोग कोप्रमाइस करतेंगे आज मैं उनको बोलना चाहता हूँ उनसे सवाल पूछना चाहता हूँ, कि एक साल से उपर हो गया है, हमने ना किसी से अलाइंस किया है, हमने ना किसी से बात किया है, और एलेक्शन वो महना पाकी है, अगर आपने हमारा Constitutional Demand राइटिंग में नहीं गिया, तो मैं आप सबको बोलना चाहता हूँ, आपको जो भी सब्सक्राइब करो अपना राजविती, सस्ता राजविती नहीं करेगा, सतर साल से हम, दो, सतर साल से, हमको निचे रखा गया है, हमारे गाउं में आज पानी का problem है, राश्टा का problem है, स्कूर का problem है, नौकरी नहीं मिलता है आज अगर तीप्रासा को कुछ करना है बाहर जाना पड़ता है आज हम अपने ही जमीन में अपने ही हा में अपने ही राज्ये में आज हम लोग भिकारी बन के रहे हैं लेकिन तीप्रासा लोग आप लोग अगर अपना थंसा रखता है अगर आप लोग एकता रखता है अगर आप लोग इमिटी रखता है तो मैं आपको पोल रहा हूं कि आने वाने दो महने के अंदर पूरा इंडिया दिल्ली आप हमारा बाग सुन लो न्यू डेली आप मेरा बाग लिख के सुन लो राइटिंग में सुन लो इस बार तीप्रासा लोग अपना ज अगर आप लोग रेडी है आपका थंसा है तो हमको कुछ नहीं चाहिए लाओ अपना सबसे बड़ा हत्यार को लेके आओ क्या है उनके पास उनके पास पैसा है मेरे पास थंसा है उनके पास हमारे पास इसके लिए मैं आपको बोल रहा हूं कल मैं फिर से बात करूंगा अब बहुत सीनियर नीरेस लोग बात करेंगे मैं आपको सबको निवेदिन करता हूं डिसिप्रिन रखो सब लोग सिप्रसा को देख रहा है सब लोग हमको देख रहा है और सब लोग को जानना भी चाहिए कि हम लोग का discipline है हम लोग नौर्टीज से आया है सिरुप्रा से आया है गुकुंबरा है हिम्मत है गरीब है लेकिन ताकत आज भी हमारे अंगर है कल मैं इसी मन से अपना डिमान रखूंगा हम लोग अपना मेमरेंडम भेजेंगे किसी नेता से नहीं मिलेंगे जब तक नेता राइटिंग में हमको लिखके नहीं देता है कि वो ग्रेटर तिप्रा लैंड के बारे Constitutional Solution के बारे हमारे संग बात करे जब तक वो लोग हमको लिखके नहीं देता है हम किसी से नहीं मिलेंगे ना कॉंग्रेस से ना CPM से ना BJP से ना त्रिनमूल से हम लोग अकेला अपना बलभूते में तैयार है We are ready बुबागरा लंगलिग बोली से नहीं और जब तक बुबागरा आपके साथ है और आपका प्यार बुबागरा के साथ है बुबागरा को कोई हिला नहीं सकता पीपरासा को कोई हरा नहीं सकता बलाए बलाए नहीं हम भाए I appeal to all the leaders